भाइयों बहनों नमस्कार, all India anganwadi news channel में आपका स्वागत है। चैनल से जुड़ने के लिए नीचे दिख रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर आपको सबसे पहले क्लिक करना है, फिर साइड में एक नोटिफिकेशन बेल यानी घंटी बन के आएगी, उस पर जब आप दबाएंगे तो तीन घंटी आपको दिखेंगी, जिनमें सबसे ऊपर आल वाली घंटी आप लोगों को दबा लेनी है।
सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का all India anganwadi news channel की सच्ची खबरों में स्वागत है। बहनों, आज सभी राज्यों की आंगनबाड़ी बहनों के लिए एक उम्मीद की किरण लेकर के आए हैं। दरअसल आंगनबाड़ी बहन को 10% ब्याज के साथ में एक लाख चौवालीस हजार छह सौ बानवे रुपए का पहला चेक दिया गया है। ये चेक है चंपाबेन हीराबाई बहन के लिए और जिनको ग्रेज्युटी का निवृत्ति समय से आज तक का पूरा भुगतान हुआ है। आखिर ये मैटर क्या है, हमारे पास ये मैटर तेजी के साथ बहनों ने भेजा है। एक चेक है जो कि एक लाख चौवालीस हजार छह सौ बानवे रुपए की है। अब इस चेक को पाकर के उन आंगनबाड़ी बहनों को तो अच्छा लगेगा ही, लेकिन अब देश के सभी राज्यों की आंगनबाड़ी बहनों की निगाहें आज इस चेक पर टिकी हुई हैं। इसी संबंध में बहुत सी आंगनबाड़ी वर्कर बहनों ने ऑल इंडिया को इसी उम्मीद में ये जानकारी साझा की है कि उनके राज्य में भी ये मिलना चाहिए। अब ऐसे में एक बहन है भानुमति, जो कि उत्तर प्रदेश के मऊ जिले से आती हैं। उन्होंने जानकारी भी भेजी और नीचे लिख करके भी भेजा कि पटेल भाई, जिस प्रकार गुजरात सरकार रिटायर आंगनबाड़ी बहन का सम्मान करते हुए जो धनराशि दिया है, वही सम्मान यूपी सरकार भी हमारी बहनों को सम्मानित करे। आपसे प्रार्थना है कि आप इस न्यूज को सुचारू रूप से प्रदर्शित करने का कष्ट करें। आपकी बहन भानुमति सिंह और यहां पर प्रभावती ग्रुप से जुड़ी हूं। केंद्र जो है यहां पर सरबसपुर, ब्लॉक बडराव, जिला मुख्यालय मऊ। तो बहन, आप सबको इस संबंध में अवगत कराना चाहूंगा। पहले तो मैं इस जानकारी को दिखाऊंगा जो तेजी के साथ हमारे पास बहनें आज शेयर कर रही हैं। तो उमा वाजपेयी बहन है, बहराइच जिले से आती हैं। इन्होंने भी इस मामले को शेयर किया, जिसमें एक ये मैसेज जो है फॉरवर्ड हो रहा है, साथ ही एक चेक फॉरवर्ड हो रही है एक लाख चौवालीस हजार छह सौ बानवे रुपए की, और वो चंपाबेन हीराबाई बहन के नाम से है। अब इस मैटर में लिखा है कि सुप्रीम कोर्ट के आर्डर की वजह से, ध्यान देना किसकी वजह से, राज्य सरकार की वजह से नहीं, किसी की भी वजह से नहीं, किसकी वजह से, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की वजह से। तो कहीं ना कहीं अब दिमाग में एक बात बिठा लीजिए बहनों कि यह मामला और ग्रेज्युटी का लाभ लेने के लिए गुजरात में इस मैटर को वहां पर न्यायालय में जरूर ले जाया गया है, तभी वहां पर सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा ऑर्डर दिया है और तब कहीं जाकर के उनको इस चेक का भुगतान हुआ है। तो प्रक्रिया आसान तो नहीं है, लेकिन हां एक उम्मीद की किरण जरूर कह सकते हैं कि जगी है। अब इसी हो सकता है कोर्ट के आदेश पर या इसी बहन बहन की जो है पहली चेक के आधार पर और भी जो बहनें हैं उनको भी वहां पर उनके राज्य में चेक मिलने आसान हो जाए। लेकिन क्या अन्य तमाम राज्यों की सरकारें इस तरह से वहां की आंगनबाड़ी बहनों को ग्रेज्युटी का इस तरह से सेवानिवृत्ति पर भुगतान करेंगी? अब इसके बारे में आप सब बहनों के क्या विचार हैं उनको कमेंट्स में बताएं। रही बात आवाज उठाने की, प्रयास करने की और उस उम्मीद की किरण का पीछा करने की, तो वो तो की जाएगी, वो हम सबका जो है कर्तव्य है और हम उसके पीछे दौड़ेंगे जरूर। अब मिले ना मिले वो अलग मैटर है, लेकिन प्रयास यानी जरूर किए जाएंगे। फिलहाल सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की वजह से और गुजरात आंगनबाड़ी कर्मचारी संगठन की वजह से भी राज्य सरकार जो है गुजरात की, उनके साथ सतत यही पहली मांग की वजह से गुजरात के बड़ौदा जिले के डभोई में आज रिटायर्ड आंगनबाड़ी वर्कर थी चंपाबेन हीराबाई, इनको ग्रेज्युटी का निवृत्ति समय से आज तक का 10% ब्याज के साथ में एक लाख चौवालीस हजार छह सौ बानवे रुपए का पहला चेक मिला है। तो ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ध्यान देना। क्यों? क्योंकि कुछ स्टेट ऐसे भी हैं, यानी कुछ राज्य ऐसे भी हैं जो रिटायरमेंट पर आंगनबाड़ी बहनों को इससे ज्यादा देते हैं, और ये तो कोई अपने मन से गुजरात सरकार ने नहीं दिया, ये वहां पर लड़कर के बहन ने अपना हक लिया, उन्होंने कोर्ट भी वो गई और कोर्ट के ऑर्डर की वजह से ये हुआ। समझ रहे हैं चीजों को, इसमें अंतर है। अब कुछ कुछ राज्य सरकारें ऐसी हैं जहां पर बहनों को कहीं तीन लाख रुपया रिटायरमेंट पर, तो कहीं दो, कहीं एक लाख रुपया मिलता है। तो ऐसे में ये कोई बहुत बड़ी और बहुत पहली भी खबर नहीं कही जा सकती, चूंकि बहुत से स्टेट में रिटायरमेंट पर पैसे का प्रावधान है। अब चूंकि जहां से मोदी जी रहे हैं इतने वर्षों तक गुजरात राज्य में, वहां से अगर देखा जाए तो बहनों को रिटायरमेंट पर ऐसा कुछ नहीं मिलता, जिसकी वजह से ही बहनें सुप्रीम कोर्ट दौड़ी और फिर कहीं जाकर के उनको इस चेक का भुगतान हुआ। अब मैटर यह है, क्या अन्य राज्य की सरकारें इन पर गंभीरता से विचार करेंगी, तो वो एक मैटर होगा। दूसरा, क्या सिंगल सिंगल बहनें कोर्ट जाकर के इसके लिए लड़ेंगी, तो कोर्ट में जो है वकील की फीस कितनी होगी, तो क्या हर एक आंगनबाड़ी बहन ऐसे लड़ पाएंगी? तो फिर या इनके लिए जो है इसी एक जो है आर्डर पर सभी जो है पूरे जो है वहां पर गुजरात की बहनों का मान लीजिएगा रेट डाला जाए और फिर लड़ाई हो और फिर सब बहनों को इसका लाभ मिले, या फिर सरकार से डायरेक्ट और विभाग से ये लेटर निकलवा लिया जाए कि सभी बहनों को इसका लाभ मिलेगा, तभी सबको मिल पाएगा। अभी जो चेक आई है वो तो केवल एक बहन की है। अभी फिलहाल देखिएगा शोभा रानी बहन मेरठ से, उन्होंने भी यही चेक भेजी है और जानकारी भेजी। अब आइए चेक पर भी थोड़ा फोकस कर लेते हैं, क्योंकि कई बार चीजें मीडिया में ऐसे ही बेवजह वायरल हो जाती हैं। तो इसमें लिखा क्या है, तो चंपाबेन हीराबाई पटेल जो हैं, जिनका नाम तो यहां पर खैर लिखा हुआ है, पैसे लिखे गए हैं यहाँ यहाँ दोनों तरफ साइन में पीएच पटेल करके ऐसे लिखा गया है। और इनके अलावा डेट की बात करें तो 17 जनवरी 2023 जो है इस चेक पर डेट पड़ी है। अभी फिलहाल के लिए हम बात करते हैं, यहां पर ये राधा बहन है जो मध्य प्रदेश राज्य से आती हैं। आपको पता है मध्य प्रदेश में आज धरने का पहला दिन था। बहुत सी आंगनबाड़ी बहनों ने धरने की जानकारियां भेजी हैं, जिनमें राधा बहन है। जिला अशोकनगर में आंगनबाड़ी बहनों का जो हड़ताल रहा उसके बारे में उन्होंने कुछ फोटो कुछ वीडियो आल इंडिया को भेजे हैं, जिनमें की फोटो आप देख सकते हैं और साथ ही साथ जो है धरने का वीडियो भी आल इंडिया के पास आया है। वीडियो बहुत ही अच्छे हैं, बहनें बहुत ही ढंग से अपने आवाज को उठा रही हैं, गाने गाकर के आवाज उठा रही हैं, अपनी आवाज जो है सरकारों के कानों तक पहुंचाना चाह रही हैं और उसके लिए उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से गाया भी है, जिसके बारे में हम एक स्पेशल वीडियो लेकर के आएंगे आल इंडिया पर और आंगनबाड़ी बहनों के धरने का होगा। आप सभी राज्यों की बहनों से विनम्र निवेदन है कि अपनी मध्य प्रदेश की आंगनबाड़ी बहनों का आप साथ दें। कल को जब आपके राज्य में धरना होगा तो यही बहनें आपकी आवाज को भी ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगी, लाइक करेंगी, कमेंट करेंगी और लोगों तक पहुंचाएंगी, ताकि आपकी भी आवाज जो है देश दुनिया में देखी जाए। तो ऐसे में बहनों बताना चाहेंगे कि जब धरने का वीडियो आज डाल देंगे अभी शाम को ही, तो उस वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा बहनों शेयर करना और देखना जरूर, और देखना किस तरीके से बहनें वहां पर अपने प्रदर्शन को कर रही हैं। साथ ही साथ शबनम बहन है, छतरपुर से आती हैं, मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले से, उन्होंने भी धरने का एक वीडियो भेजा है, इसको भी आपको दिखाएंगे। और ये करुणा कौशल बहन है जो कि इंदौर जिले से आती हैं और इंदौर जिले में भी आंगनबाड़ी बहनों का प्रदर्शन देखने को मिला है, वहां से भी एक वीडियो आया है। वीडियो मैंने कहा कि स्पेशल वीडियो मध्य प्रदेश के धरने का मैं अभी जल्दी आप लोगों के लिए अपलोड कर दूंगा, तो बहनों वहां से उस वीडियो को जरूर देखना और लाइक करना, शेयर करना। साथ ही साथ ये है संतोषी बहन शाहजहांपुर से, आज 23 तारीख को ब्लॉक मिर्जापुर के सुभाष चंद्र जयंती पर मानव श्रृंखला व रैली निकाली गई है, जिसके बारे में उन्होंने अपने वहां रैली का एक फोटो भी आल इंडिया को आप देख सकते हैं भेजा है। अब चलते हैं आगे, यहां पर यह बहन है ज्ञानमाला, जौनपुर से आती हैं। इन्होंने कहा कि पोषण ट्रैकर के बारे में आज उनके वहां पर मीटिंग हुई है, तो मीटिंग के बारे में आप कुछ तस्वीरें देख सकते हैं। एक तो पहली तस्वीर ये है, दूसरी आंगनबाड़ी बहनों की ये तस्वीर है। साथ ही साथ आगे ले चलते हैं आप सब बहनों को और भी हम दिखाते हैं। ये बहन है सुधा जो कि कुशवाहा कानपुर नगर से हैं और उनका भी ईसीसी सर्टिफिकेट मिल गया है। ये है संतोष शुक्ला बहन जो कि सलोन ब्लॉक से आती हैं, उनको भी अपना मिल गया। और ये है एक बहन पूजा बरेली से, चार के बी वाले को करने में इनको दिक्कत आ रही है। तो बहनों अपने फोन में अगर जगह जो है भर गई है तो उसको भी खाली कर लें। कई बार जो जगह ना होने की वजह से भी चीजें वो जो डेटा डाउनलोड नहीं हो पाता, तो शायद डाउनलोड कंप्लीट वगैरह जो वाला सिस्टम नहीं दिखता होगा, इस पर भी फोकस करना। सुनीता बहन है अयोध्या से आती, उन्होंने कहा कि हमने भी ईसीसी का प्रमाण पत्र प्राप्त कर ही लिया पूरा दो दिन हो गया माथा पच्ची करके। साथ ही साथ और उन्होंने ये भी कहा कि सेंटर वाले केंद्र का भी क्या करना होगा कि नहीं, तो इसका तो हम नहीं बता सकते, बाकी विभाग से आप पूछ लेना। और क्योंकि यहां पर जो है उस सेंटर वाले में आपका नाम तो सो मुझे लगता नहीं करेगा, आ, बाकी पहले क्या करेगा सेंटर कोड के आधार पर जिसका भी होगा। अब यह है रानी कानपुर नगर से, उनके वहां से किए आया कि उनका भी देखो यहां पर डाउनलोड हो गया है। इनके अलावा ये कुसुम चौहान बहन संत कबीर नगर से, इनका भी हो गया। और इन्होंने लिखा है कि गुड मॉर्निंग भैया जी, आज आपके सहयोग से हमारा जो है यहाँ पर प्रमाण पत्र डाउनलोड हो गया है यूनिलर्न वाला, इसका श्रेय आपको जाता है। तो श्रेय की कोई बात ही नहीं है, हमारा कर्तव्य है आप लोगों को राह दिखाना, मदद करना कि कैसे कहां से क्या करना है, कैसे कैसे कब चीजों को करना है। बाकी इसमें मेहनत आपकी है, आपने सारे मॉड्यूल कंप्लीट किए हैं अच्छे से और फिर आपने इसको प्राप्त किया है। मुनीसा देवी बहन है फिरोजाबाद से आती हैं, उन्होंने अपने वहां से भी एक ये भेजा है। और इनके अलावा राजकुमारी बहन है गोंडा से, इनका भी डाउनलोड हो गया है। इनके अलावा यह है सुरुचि बहन मथुरा से, और वहां से उन्होंने एक ये फोटो भेजी है। तो और इनके अलावा अगर हम बात करें, ये हैं कुसुमा बहन लखीमपुर खीरी से राशन वितरण का फोटो है, शालिनी गौतम बहन अयोध्या से, उनके द्वारा भी राशन वितरण का फोटो है। और आज का वीडियो यहीं तक रखते हैं भाइयों बहनों, और बहुत ही जल्द आपको आंगनबाड़ी बहनों का धरने का वीडियो दिखाते हैं। प्लीज धरने का वीडियो सभी भाई बहन देख करके जाना, उसके पहले मत जाना। धन्यवाद।